ध्यान रखने योग्य 40 ज़रूरी बातें समय निकालकर ज़रूर सुनें। नंबर एक, जिन औरतों में मोटापा या बढ़ते पेट की समस्या है, वह तीन चम्मच सरसों तेल, एक चम्मच जैतून तेल, आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच मेथी दाना को पका लें और इस तेल को रोज़ाना रात को नाभि में लगाएँ। इससे धीरे धीरे पेट अंदर चला जाएगा। नंबर दो, अगर लगातार छींक आ रही है तो लौंग पर थोड़ा सा नमक लगाकर चूसने से छींक आना बंद हो जाती है। नंबर तीन, सर्दियों में शलगम खाने से शरीर की कमजोरी दूर होती है और खुश्क खांसी में आराम मिलता है। नंबर चार, शरीर में खून की सफाई के लिए अपनी डाइट में कड़वी चीज़ों का भी सेवन किया करें। नंबर पाँच, यदि हड्डियों में दर्द रहता है तो दूध में कच्ची हल्दी उबालकर पिएं, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। नंबर छः, यदि चेहरे पर बुढ़ापा जल्दी दिखाई देने लगे तो दूध में छुआरे उबालकर पीना शुरू कर दें। इससे आपके शरीर को ताकत भी मिलेगी और चेहरे पर भी चमक आएगी। नंबर सात, कभी भी चेहरे को ज़्यादा गर्म पानी से नहीं धोना चाहिए। इससे चेहरे की त्वचा जल्दी बूढ़ी हो जाती है, जिसके कारण चेहरे पर झुर्रियाँ भी जल्दी पड़ने लगती हैं। नंबर आठ, यदि आप रोज़ाना सोने से पहले बालों में कंघी करके सोते हैं तो इससे आपके बाल मुलायम और झड़ना बंद हो जाएंगे। नंबर नौ, लटकी और झुर्रियों वाली स्किन के लिए अनार का सेवन करें। अनार झुर्रियों को दूर करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। नंबर दस, छाले होने पर हरी धनिया का रस लगाने से छालों में आराम मिल जाता है। नंबर ग्यारह, सुबह उठकर सबसे पहले गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारे करने से गला और सीना साफ हो जाता है। नंबर बारह, जामुन का इस्तेमाल दांतों में होने वाली खराबी और मुंह से आने वाली बदबू को दूर करता है। नंबर तेरह, अगर हाथों पर स्याही का दाग लग जाए तो नींबू का रस हाथों पर रगड़ने से दाग दूर हो जाते हैं। नंबर चौदह, दिल को स्वस्थ रखने के लिए हरी सब्जियां और ताज़े फलों का सेवन ज़रूर करना चाहिए। नंबर पंद्रह, जीरे का पानी बालों में इस्तेमाल करने से बालों का झड़ना तो रुकता ही है, साथ ही डैंड्रफ से भी काफ़ी हद तक छुटकारा मिल जाता है। जीरे का पानी आपके बालों को सिल्की और शाइनी बनाने में मदद करता है। नंबर सोलह, गीले बालों में कंघी नहीं करनी चाहिए, इससे बाल कमज़ोर होते हैं, जिससे हमें बालों की बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। नंबर सत्रह, नाखूनों पर नारियल के तेल की मालिश करने से आंखों की रोशनी तेज होती है। नंबर अठारह, अगर आप भविष्य में शुगर जैसी बीमारी से बचना चाहते हैं तो कोल्ड ड्रिंक का सेवन कम से कम किया करें।
नंबर उन्नीस, सौंफ वाला दूध पीने से चेहरे का रंग साफ होता है। नंबर बीस, अगर आपको नींद ना आने की समस्या है तो हल्के गुनगुने दूध को आंखों पर लगाएं, इससे नींद जल्दी आ जाएगी। नंबर इक्कीस, ताज़ा एलोवेरा के रस को चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं और चेहरे पर चमक आती है। नंबर बाईस, सुबह खाली पेट दही खाने से दिमाग तेज होता है और दिमाग को ठंडक मिलती है। नंबर तेईस, अगर बुखार बार बार आता है तो तीन या चार दाने मुनक्के के तवे पर सेक कर उसके बीज निकाल कर खा लें। नंबर चौबीस, दिन के समय पानी कम पीने से होंठ काले पड़ जाते हैं। नंबर पच्चीस, रात और दोपहर के खाने के बाद एक कली लहसुन की खाने से वज़न तेज़ी से कम होता है। नंबर छब्बीस, जो लोग अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं वह आलू ज़्यादा खाया करें। नंबर सत्ताईस, अगर बादाम खाते समय मुंह में कोई कड़वा बादाम आ जाए तो उसे नहीं खाना चाहिए, क्योंकि यह कड़वा बादाम हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता है। नंबर अट्ठाईस, जिन औरतों को कमजोरी महसूस होती है वह काजू का सेवन ज़्यादा किया करें। नंबर उनतीस, मेथी दाने का इस्तेमाल करने से घुटनों का दर्द और सीने की तकलीफ़ दूर होती है। नंबर तीस, खाने के साथ कच्चा प्याज खाने से आपका पाचन तंत्र ठीक रहता है और दिल से जुड़ी बीमारी भी नहीं होती। नंबर इकतीस, आंवले के रस में शहद मिलाकर चाटने से आँखों की रोशनी तेज होती है। नंबर बत्तीस, जोड़ों के दर्द को दूर करने के लिए लहसुन के तेल में हींग और अजवाइन मिलाकर पका लें और इससे जोड़ों के दर्द वाली जगह पर मालिश करें, इससे बहुत आराम मिलता है। नंबर तैंतीस, रात में सोने से पहले हल्दी वाला दूध पिएं। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो उम्र बढ़ाने, मुहासे और निशान को दूर करने में मदद करता है और चेहरे का रंग साफ करके चेहरे पर चमक लाता है। नंबर चौंतीस, अगर किसी को डेंगू बुखार हो जाए तो उसको पपीते के पत्तों का रस पिलाना चाहिए, इससे वह जल्दी ही स्वस्थ हो जाता है। नंबर पैंतीस, सुबह खाली पेट अजवाइन का पानी पीने से पेट की सारी गंदगी साफ हो जाती है और साथ ही पेट कम करने में भी बहुत मदद मिलती है। नंबर छत्तीस, यदि आपको दिमागी कमजोरी है तो काली मिर्च और मिश्री बराबर मात्रा में मिलाकर पीस लें और रोज़ाना एक कप दूध के साथ दिन में दो बार सेवन करें। इससे बहुत ही जल्द दिमाग की कमजोरी दूर हो जाएगी।
नंबर सैंतीस, जिन औरतों के बर्तन साफ करने के बाद हाथ खुरदुरे हो जाते हैं तो उन्हें दूध में नींबू का रस मिलाकर लगाना चाहिए। इससे हाथ मुलायम और सुंदर होने लगेंगे। नंबर अड़तीस, कच्चे आलू का रस अपनी आंखों के आसपास लगाने से आंखों के काले घेरे दूर हो जाते हैं। नंबर उनतालीस, दूध में मखाने उबालकर पीने से शरीर में कैल्शियम की कमी दूर होती है और साथ ही हड्डियां भी मजबूत होती हैं। हड्डियों से संबंधित बीमारी है तो उसमें भी बहुत आराम मिलता है। नंबर चालीस, घुटनों की चिकनाहट बढ़ाने के लिए आप रोज़ अपनी डाइट में नारियल पानी का सेवन करें। नारियल पानी पीने से घुटनों का लचीलापन बढ़ता है। रोज़ अपनी डाइट में हरी सब्जियों का ज़्यादा सेवन करें और साथ ही ड्राई फ्रूट को भी अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।